नमस्कार दोस्तों, तो आज हम इस वीडियो में एक और portfolio के ऊपर बात करने वाले। तो जिनका ये portfolio है, इनका एज है थर्टी ईयर्स, उत्तराखंड से बिलोंग करते, बहुत ही सुंदर जगह है। तो इन्वेस्टमेंट इन्होंने स्टार्ट किया है आज से डेढ़ साल पहले, जब रशिया यूक्रेन का वार स्टार्ट हुआ था। इनको अपने portfolio को होल्ड करना है अठारह साल। मुझे इस portfolio में और क्या ऐड करना चाहिए एंड uh, मैं आपकी हर वीडियो देखता हूँ और सब आप ही से सीखा है, तो उसके लिए thank you. And मुझे आपका नाम याद भी है, आप एक टाइम पे कमेंट सेक्शन में बहुत ज़्यादा एक्टिव हुआ करते थे। तो चलिए देख लेते दोस्तों कि कैसा इनका portfolio है, portfolio को कैसे और बेटर बनाया जा सकता है। तो दोस्तों इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है ट्वेंटी Lakh का। करेंटली portfolio का साइज twenty one point eight seven lakh का बन चुका है, यानी कि one lakh eighty seven thousand का प्रॉफिट हो रहा है, नौ परसेंट का प्रॉफिट है portfolio में। तो portfolio में टोटल नंबर ऑफ स्टॉक है ट्वेल्व, बारह स्टॉक इन्होंने रखा है, जिससे इनका portfolio ओवर डाइवर्सिफाइड नहीं बनता है। तो portfolio में अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट है, वैल्यू अच्छा खासा है, बट इन्होंने बहुत सारे स्टॉक को ऐड नहीं किया। अभी मैंने काफ़ी टाइप के काफ़ी सारे इन्वेस्टर देखा, कुछ ऐसे इन्वेस्टर जो आप कह सकते हो कि सक्सेसफुल रहे अपनी जर्नी में, तो कुछ ऐसे इन्वेस्टर होते हैं जो कि अपने portfolio में पाँच छः स्टॉक रखना प्रेफर करते, एकदम कंसंट्रेटेड portfolio बनाते एंड वो जो पाँच छः कंपनीज होंगे उसका पूरा हिस्ट्री, मैनेजमेंट सब कुछ उनको पता होता है, सेल्स, कंपनी का ग्रोथ कहाँ से आने वाला है, कैपेक्स कहाँ पर कर रहा है, तो एकदम डिटेल एनालिसिस करके पाँच छः कंपनी को ऐड करते, कंसंट्रेटेड portfolio बनाते एंड उसके साथ जाते हैं, अच्छा खासा पैसा उन लोगों ने बनाया। उसके बाद आते हैं मीडियोकर जो इन्वेस्टर है। मीडियोकर का मतलब क्या है कि वो मीडियम या फिर बीच में आ जाते हैं, बीच में यानी कि पंद्रह, फिफ्टीन टू एटीन स्टॉक वो अपने portfolio में रखते हैं एंड उसके अंदर मैं भी आ जाता हूँ, फिफ्टीन ट्वेंटी स्टॉक के अंदर ही, फिफ्टीन टू एटीन स्टॉक के अंदर ही मैं रखता हूँ एंड uh, उसको मैं होल्ड करता हूँ, जो कि आप कह सकते हो कि काफ़ी सारे सेक्टर को लेकर तो डाइवर्सिफिकेशन भी वहाँ पर आ जाते हैं। कुछ ऐसे इन्वेस्टर होते हैं जिनका मान लो कि आज एक करोड़ का portfolio है एंड वो सौ स्टॉक बाई कर लेंगे या पचास स्टॉक बाई कर लेंगे, हर स्टॉक में दो दो लाख करके डाल देंगे, तो ऐसे वाले इन्वेस्टर भी पैसा बना लेते हैं स्टॉक मार्केट में, क्योंकि काफ़ी सारे मल्टी बैगर बन जाते हैं। तो ऐसा नहीं कि कोई फिक्स्ड रूल है कि कितना स्टॉक होना चाहिए, जो आपके लिए आप कह सकते हो थोड़ा बेटर है कि जिससे रिस्क भी portfolio कम रहे एंड डाइवर्सिफिकेशन भी रहे portfolio में, तो आप अब वो चीज़ कर सकते हो। ओके, आई थिंक बारह यहाँ पे ट्वेल्व स्टॉक की जगह अगर फिफ्टीन स्टॉक भी रखते हो तो कोई इशू नहीं है। पहला स्टॉक इनके पास है टाइटन कंपनी। टाइटन में इन्वेस्टमेंट है 1.8 Lakh का एंड सिक्सटी टू थाउजेंड का, यानी कि 33% का प्रॉफिट हो रहा है। बढ़िया कंपनी एंड बढ़िया एलोकेशन आपने दी है। आई थिंक आप सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो टाइटन कंपनी को। मुझे बहुत अच्छा लगता है एंड मेरे खुद के भी portfolio में है। नेक्स्ट कंपनी भी मेरे खुद के portfolio में है, बजाज फाइनेंस। 2.1 Lakh का इन्वेस्टमेंट है, 48,000 का प्रॉफिट हो रहा है एंड 22% का प्रॉफिट है, यानी कि जो मेजॉरिटी प्रॉफिट है वो तो यही दो कंपनी से आ रहा है, टाइटन एंड बजाज फाइनेंस। दोनों क्वालिटी कंपनीज है, कंसिस्टेंट कंपाउंडर्स हैं, आगे भी ग्रो करेंगे क्योंकि इंडिया बहुत बड़ा मार्केट है। टाइटन के लिए तो जो इंटरनेशनल मार्केट है वो भी प्रेजेंट है इस टाइम पे, तो आप सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। देन इनके पास है एस्ट्रल कंपनी, 99,000 इन्वेस्टमेंट, 34% का अच्छा प्रॉफिट, 35% का प्रॉफिट हो रहा है। ओके, 34,000, 35% प्रॉफिट।
तो एस्ट्रल बहुत अच्छा कंपनी, स्ट्रॉन्ग है एंड मैनेजमेंट बहुत अच्छा है। अगर आप इनका प्रमोटर देखेंगे तो उनका एज आज कितना ज़्यादा हो चुका है, बट फिर भी वो काफ़ी ज़्यादा सीख रहे हैं एंड I think उन्होंने किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ली है, तो बहुत अच्छी बात है। अच्छा मैनेजमेंट है, काफ़ी ज़्यादा सीखते रहते हैं, बहुत अच्छा काम इन्होंने किया है एंड डाइवर्सिफिकेशन के ऊपर भी कंपनी फोकस कर रहा है बाथवेयर के अंदर, देन जो पेंट का इंडस्ट्री है वहाँ पे एंट्री इन्होंने लिया है छोटा सा। इंटरेस्टिंग अच्छा है, आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। बट आई थिंक कि आपने जो हमारा मेन चैनल का पूरा प्लेलिस्ट है how to make ten X return वो ज़रूर देखा होगा Guide to Investing चैनल पे, जिससे आपको पता लग जाएगा कि एस्ट्रल, उसके बाद जो नीचे वाला कंपनी एशियन पेंट, तो ये कंपनी कौन से कैटेगरी के अंदर आते हैं, क्या ये डीप वैल्यू इन्वेस्टिंग के अंदर आता है या गार्प फ्रेमवर्क के अंदर आता है या जो बाप इन्वेस्टिंग है उसके अंदर आता है, तो वो आपको पता चल जाएगा, राइट। तो बेसिकली एस्ट्रल, एशियन पेंट ये सारे बाप कैटेगरी के अंदर आते हैं, यानी कि buy at any prices. Asian Paint में टोटल इन्वेस्टमेंट है दो Lakh का, ग्यारह परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। अच्छा कंपनी है, स्ट्रॉन्ग है एंड कंसिस्टेंट कंपाउंडर कंपनी है। पेंट के अंदर सबसे अच्छा अगर कोई कंपनी करेगा, आई थिंक यही कंपनी करेगा एशियन पेंट, तो आप सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो, क्योंकि जो बड़ा कंपनी होगा उसके पास बहुत ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी होगा, कैपेसिटी, प्रोडक्शन कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होगा। अभी जब आप एक बारी में बड़ा यहाँ पे कैपेसिटी जो है वो ऐड करेंगे या बहुत ज़्यादा आप जो पेंट है उसका प्रोडक्शन करेंगे तो ऑब्वियसली कॉस्ट वहाँ पे कम लगता है, तो वो एक कॉस्ट एडवांटेज आ जाएगा एशियन पेंट के पास। एंड क्योंकि आप बड़ा कंपनी है, आपके पास बहुत ज़्यादा कैश है, तो आप क्या कर सकते हो, आप कैपेक्स कर सकते हो। जो रॉ मटेरियल आप बाहर से खरीद रहे थे तो वो आप खुद बनाने वाले अभी, राइट, तो उससे भी मार्जिन में बेनिफिट होगा। तो ये एशियन पेंट कर सकता है, जो कि छोटे कंपनीज के लिए मुश्किल होने वाला है। उसके बाद एक एल टी एंड दो Lakh ग्यारह हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, नौ परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। अच्छा company L T M I think आप सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। नंबर अभी तक आया नहीं है, देखेंगे कैसा नंबर है, बट लॉन्ग टर्म के लिए it's a good company. Then Infosys and एक Lakh नब्बे हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, छः परसेंट का हो रहा है इनको प्रॉफिट। तो इन्फोसिस का भी नंबर अभी तक आया नहीं है, बट ये भी अच्छा कंपनी, टीसीएस ने एक हेल्दी नंबर पोस्ट किया। अभी देखते हैं इन्फोसिस का नंबर कैसा आता है, बट हाँ यहाँ पे 2024 में आपको बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखना चाहिए। हो सकता है कि नंबर आए एक दो दिन तक स्टॉक दो दो तीन तीन परसेंट भागे, बट अगर आप एक थोड़ा सा एक साल का व्यू लेंगे तो आई थिंक हो सकता है बहुत ज़्यादा रिटर्न ना बने, क्योंकि आईटी स्टॉक्स काफ़ी टाइम से चले नहीं है, ये बात सही है, बट आईटी स्टॉक्स इस टाइम में बहुत ज़्यादा चीप, बहुत ज़्यादा सस्ता हो चुका है, ऐसा भी नहीं है। अगर आप इन्फोसिस का लास्ट पाँच साल का दस साल का एवरेज वैल्यूएशन देखेंगे तो आज उससे ऊपर ही है स्टॉक, तो बहुत सस्ता बहुत चीप नहीं हुआ है, तो वो वाला सीन नहीं। बाकी कंपनी तो अच्छा ही है एंड होल्ड करेंगे तो आपको प्रॉफिट देकर ही जाएगा। देन है डीमार्ट कंपनी एंड डीमार्ट का रिजल्ट आज आएगा, मैंने हालांकि अभी तक देखा नहीं रिजल्ट। दो Lakh का इन्वेस्टमेंट है, पाँच परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है, कंसिस्टेंट है, रिस्क कम है डीमार्ट में, तो आई थिंक आप सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो, क्योंकि इंडिया इनके लिए बहुत बड़ा मार्केट है एंड काफ़ी लंबे टाइम के लिए ग्रो कर सकते हैं।
Then Divi's lab ninety seven thousand का इन्वेस्टमेंट है, नौ परसेंट का हो रहा है इनको प्रॉफिट। अभी देखिए क्या है ना कि जब आप फार्मा कंपनी में निवेश करते हो, कोई भी फार्मा कंपनी का बिजनेस समझना वो थोड़ा सा आप कह सकते हो कॉम्प्लेक्स है, थोड़ा मुश्किल है कि क्या कंपनी बनाता है, कहाँ पर बेचता है, कौन से देश में इनका सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आता है, तो वो सारा कुछ आपको देखना पड़ता है। बट क्या है कि अगर आप एक कभी-कभी अच्छा मैनेजमेंट पकड़ लेंगे तो आपको बिजनेस उतना अगर समझ में ना आए तो भी काम चल जाता है। एंड डिवीज़ में आई थिंक वो मैनेजमेंट है। ओके, डिवीज़ लैब मुरली डीवी बहुत अच्छा काम उन्होंने की है। तो डिवीज़ लैब में आई थिंक वो मैनेजमेंट अच्छा खासा है and top quality API manufacturing company, जिसका 2024 उतना अच्छा नहीं होगा फाइनेंशियल ईयर, 2025 से ये कंपनी अच्छा करना स्टार्ट कर देगा। डिवीज़ के बाद दीपक नाइट्राइट, अगेन वो मैनेजमेंट वाला सीन है कि मैनेजमेंट बहुत अच्छा है, उनको बहुत अच्छी तरीके से पता होता है कि कब कहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, कैपिटल एलोकेट करना चाहिए, कौन से बिजनेस में कहाँ पर कैपेक्स करना चाहिए। तो अच्छा कंपनी, अच्छा मैनेजमेंट है, अच्छा कैपेक्स भी हो रहा है इस टाइम पे। तो दीपक नाइट्राइट को आई थिंक आप सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। कल हमने मेन चैनल पे एक वीडियो भी पोस्ट किया था, जेएम फाइनेंशियल का रिपोर्ट था, एंड वहाँ पे उन्होंने हमारे सामने दो थीम रखा था। एक जो थीम था वहाँ पे उन्होंने डिस्कस किया था कि जो फ्लोरिनेशन वाले प्लेयर्स है लाइक नवीन फ्लोरीन, एसआरएफ, ये कंपनीज अच्छे करेंगे। उसके अलावा जो इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन वाले कंपनीज है वो भी अच्छे करेंगे। एंड वहाँ पे दो नाम आया था, एक था दीपक नाइट्रेट का, दूसरा था दीपक फर्टिलाइजर का। तो दीपक नाइट्रेट फिनॉल का सब्सटीट्यूशन लेकर आया, राइट, एंड दीपक फर्टिलाइजर इस टाइम में नाइट्रिक एसिड का सब्सटीट्यूशन की तरह काम करेगा। तो वो अच्छे कंपनीज एंड इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन की तरह काम करते एंड गवर्नमेंट भी इनको सपोर्ट करेगा। तो अच्छा company Deepak nitrate I think आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। देन है फाइन ऑर्गेनिक, दो लाख बीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, इधर पे कोई प्रॉफिट नहीं है। तो फाइन ऑर्गेनिक एक अच्छा कंपनी है एंड फाइन ऑर्गेनिक का लास्ट दो क्वार्टर्स अगर देखेंगे रेवेन्यू गिर रहा है एंड नियर टर्म एक दो क्वार्टर और भी खराब आ सकता है। ओके, तो नियर टर्म चैलेंज है बट लॉन्ग टर्म के लिए it's a good company and consistent company. Next company Campus and 1.75 Lakh का इन्वेस्टमेंट है, पाँच साढ़े पाँच परसेंट का लॉस हो रहा है। तो कैंपस भी अच्छा कंपनी है but Campus and Vedant fashion ये दो कंपनी को एक टाइम में हमने काफ़ी कवर किया था क्योंकि बिजनेस बहुत इंटरेस्टिंग था। एक्चुअल में लिस्टिंग के कुछ टाइम बाद हमने कवर करना स्टार्ट किया था, बट कभी भी मैंने इन्वेस्टमेंट नहीं किया। इन्वेस्टमेंट करने का आप कह सकते हो कि मुझे मौका नहीं मिला, क्यों नहीं मिला एंड क्या देख के इन्वेस्टमेंट नहीं किया वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए आज कैंपस का जो मार्केट कैप है वो 9,600 करोड़ है एंड स्टॉक तो गिरा है बहुत ज़्यादा, 50% क्रैश हो चुका है, बट इंटरेस्टिंग है क्योंकि 17% का मार्केट शेयर ये कंपनी के पास है अगर आप एथलीजर के अंदर देखेंगे, राइट। तो बड़े-बड़े दिग्गज बाहर के जो ब्रांड्स है नाइकी जैसे, एडिडास जैसे, उनको टक्कर देता है ये कंपनी। तो आज पी रेशो देखेंगे तो 82 है। तो क्या ने, क्या मैंने पीई देख के निवेश नहीं किया? नहीं, पी नहीं, मैंने देखा था क्या ये वाला प्राइस टू सेल्स, जो कि अभी तो आपको 6.5 टाइम्स दिखेगा, बट कुछ टाइम पहले अगर आप देखेंगे इधर पे, ये देखिए अक्टूबर 2022, आज से लगभग एक साल पहले या उससे थोड़े कम टाइम पहले कितना था प्राइस टू सेल्स? 25 टाइम, 25 टाइम्स। तो ये ऑब्वियसली काफ़ी एक्सपेंसिव होता है। कितने कंपनीज आपको मिलेंगे जो कि 25 टाइम्स प्राइस टू सेल्स में ट्रेड हो रहा है।
तो वो चीज़ मुझे काफ़ी एक्सपेंसिव लगा था, बट अभी वहाँ से तो बहुत गिर चुका है एंड 25 26 टाइम्स से गिर के अभी आ चुका है सिक्स टाइम्स में, राइट। तो बहुत अच्छी बात है। एंड इतना गिरा कैसे? एक तो कंपनी का सेल्स डबल हो गया दो साल के अंदर, ओके। एंड जो दूसरा चीज़ है कि कंपनी का स्टॉक बहुत ज़्यादा गिरा, तो प्राइस टू सेल्स आपको आज काफ़ी कम देखने को मिल रहा है। बाकी कंपनी का बिजनेस अगर आप लॉन्ग टर्म का देखेंगे तो कभी डी ग्रोथ देखने को नहीं मिला। कोविड वाले पीरियड में भी कंपनी ने ग्रोथ दिखाया था, अच्छा company, growing company, consistent growth देखने को मिला है। सी एच आर ग्रोथ भी देखेंगे, सेल्स ग्रोथ का इधर पे, प्रॉफिट ग्रोथ का इधर पे, तो अच्छे नंबर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो आई थिंक आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो, क्योंकि खराब टाइम जो है, सबसे खराब वाला टाइम मेजोरिटी वो जा चुका है। The next company and last company Aarti Industries, 90,000 investment, 25% Loss. Aarti Industries का मैनेजमेंट देखेंगे तो उन्होंने कहा कि 2024 में हमारा जो ईबीडा है वो 20% ग्रो करेगा, 2025 में 25% ग्रो करेगा। एंड इस टाइम में कैपेक्स भी काफ़ी हो रहा है आरती इंडस्ट्रीज में। अगर आप फिक्स एसेट देखेंगे तो लास्ट दो साल के अंदर डबल भी हो चुका है। तो ये कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो कि ग्रोथ लाने वाला है फ्यूचर में। अभी लोग क्या देखेंगे कि स्टॉक गिर रहा है तो कंपनी अच्छा नहीं है एंड माल बेचकर निकल जाते हैं, बट ऐसा नहीं, अभी प्रेशर है, ठीक है, बट आगे जाकर अच्छा टाइम आने वाला है आरती इंडस्ट्रीज में, क्योंकि काफ़ी सारे डेवलपमेंट कंपनी में इस टाइम पे हो रहा है। खराब टाइम में डेवलपमेंट हो रहा है, पॉजिटिव डेवलपमेंट हो रहा है, तो अच्छे टाइम में बहुत अच्छा करेगा ये कंपनी। तो दोस्तों ये था इनका पूरा Portfolio. आपको इनका Portfolio कैसा लगा आप इनको नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके हिसाब से Portfolio कैसा है। मुझे तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी यहाँ पे Portfolio लगा, सारे अच्छे वाले कंपनीज को इन्होंने ऐड किया है अलग-अलग सेक्टर से, like Asian Paint and Astral. अगर आप देखेंगे तो आपको जो रियल एस्टेट का प्रॉक्सी सेक्टर है उस वहाँ से दिखेगा, जो बिल्डिंग मटेरियल वाला सेक्टर है वहाँ से दिखेगा, एंड बजाज फाइनेंस फाइनेंस से, टाइटन कंपनी कंज्यूमर सेगमेंट से, आईटी कंपनी से। आई थिंक कि अगर आपको थोड़ा बेटर बनाना है Portfolio को तो Infosys and L T I Mindtree, L T I Mindtree में थोड़ा ज़्यादा ग्रोथ आ सकता है, तो इन दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हो। एंड बाकी का जो पैसा है थोड़ा बैंक में इस टाइम में डाल सकते हो, क्योंकि बैंक कंपनीज बहुत अच्छे करे, हालांकि वहाँ पे रिस्क कम होगा। And H D F C bank या आई सी आई सी आई बैंक मुझे थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है, तो आई सी आई सी आई बैंक ये कंपनी देख सकते हो। ओके, जब आई टी कंपनीज फिर से अच्छा करना स्टार्ट करेंगे तो उस टाइम आप आई टी के ऊपर फोकस कर सकते हो, राइट। तो ऐसा किया जा सकता है, बट हाँ चेंज ना करेंगे तो भी ज़्यादा कोई आप कह सकते हो प्रॉब्लम नहीं है। सारे अच्छे वाले कंपनीज को अपने पकड़ के रखा है। एंड केमिकल से देखें तो आपके पास Deepak Nitrite, Fine Organic and Aarti Industries है। आप एस आर एफ के ऊपर फोकस कर सकते हो। एस आर एफ का जो होल्डिंग कंपनी कामा होल्डिंग, तो उसके ऊपर हमने वीडियो भी पोस्ट किया, वो जाकर आप जरूर देख सकते हो कि कैसे कामा होल्डिंग काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न बना करके दे सकता है, पॉसिबिलिटी काफ़ी हाई है। तो वो कामा होल्डिंग का वीडियो आप ज़रूर देख सकते हो इस चैनल पर या मेन चैनल पर भी मिल जाएगा। एंड अगर नहीं मिलता तो कमेंट करना, जो लोग देखना चाहते हैं तो मैं जो लिंक है वो पेस्ट कर दूंगा। तो एस आर एफ को पढ़िए। एंड बाकी तो मेन चैनल पे अच्छे अच्छे कंपनी के ऊपर वीडियो हम पोस्ट करते हैं। हॉस्पिटल कंपनी भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, रेनबो को हमने कवर किया था, स्टॉक काफ़ी भाग गया, नारायणा को कवर किया था, स्टॉक काफ़ी भाग गया। तो ओवरऑल आपका Portfolio स्ट्रॉन्ग है। ये Portfolio में Loss होना आई थिंक बहुत बड़ी बात है कि Loss होना काफ़ी मुश्किल है, तो होल्ड कर, करिए एंड बाय ऑन डिप करिए। एंड एक और कंपनी वीबीएल, तो वीबीएल को भी आप ज़रूर देख सकते हो एंड uh, यहाँ पे वीबीएल को भी ऐड किया जा सकता है Portfolio में। ओके, तो 15 स्टॉक के आसपास रखेंगे तो आई थिंक काम चल जाएगा, अच्छा खासा जो वेल्थ है ये Portfolio बना करके देकर जाएगा।
चलिए अभी छोटा सा कैलकुलेशन कर लेते कि ये portfolio आगे जाकर कितना वेल्थ इनको बना करके दे सकता है। तो टोटल इन्वेस्टेड अमाउंट हमने लिया है twenty one lakh eighty seven thousand का, जो portfolio का साइज अभी बन चुका है। सोलह परसेंट का एवरेज रिटर्न अगर मिले, जो कि बहुत हद तक रियलिस्टिक रिटर्न हमने लिया, एंड एटीन ईयर्स के लिए अगर होल्ड करें तो 18 ईयर्स के बाद 3.16 करोड़ का जो वेल्थ है ये क्रिएट कर सकते अगर और इन्वेस्टमेंट नहीं करते। एंड अगर 16% की जगह 18% का एवरेज रिटर्न बना पाते हैं तो इधर पे कितना रिटर्न बनेगा एक बार देख लेते हैं। तो 18% एवरेज रिटर्न के साथ 4.3 करोड़ का जो वेल्थ है वो आप क्रिएट कर सकते हैं। ओके, तो बहुत ज़्यादा रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहो तो पॉलीकैब या के ई आई इंडस्ट्रीज टाइप कंपनी के ऊपर भी फोकस कर सकते हो। तो अच्छा portfolio आपने बनाया है एंड मेन चैनल को फॉलो करते रहिए, वहाँ पे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एंड एटीन ईयर्स तक ये portfolio को तो कंटिन्यू करेंगे, ओके, portfolio को कंटिन्यू करें। ओके, मेरा सबसे जो लास्ट सजेशन ये रहेगा कि स्टॉक से शादी मत करिए, आप स्टॉक मार्केट से शादी करिए, राइट। कि स्टॉक मार्केट में रहेंगे अठारह साल, बट एक कंपनी में वही स्टॉक को अठारह साल तक रखना है ये ज़रूरी नहीं है। हो सकता है कि आज रिस्क रिवार्ड कुछ अलग है, आज से दो तीन साल बाद वही कंपनी में रिस्क रिवार्ड उतना अच्छा नहीं होगा एंड दूसरे कंपनी में अच्छा मिलेगा, तो दूसरे कंपनी में आप उस टाइम में शिफ्ट हो सकते हो। तो ये चीज़ आप कर सकते हैं। ये चीज़ मैं नहीं, जो बड़े इन्वेस्टर जिन्होंने वेल्थ क्रिएट कर रखा है, आशीष कचोलिया सर, वो भी बताते कि अगर आपको दूसरा अपॉर्चुनिटी मिलता है वहाँ पे शिफ्ट हो जाइए। ज़रूरी नहीं कि एक स्टॉक खरीद लिया तो उसको दस साल ही होल्ड करना पड़ेगा, राइट। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो portfolio Review का। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा प्राइवेट लर्निंग ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा for a life time. Plus आपको डेली बेसिस पे बहुत सारे लर्निंग कंटेंट मिलेंगे जिसके थ्रू हर दिन आप एक बेटर इन्वेस्टर बनते चलेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.